हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है तौफीक और आप देख रहे हैं मेरा चैनल Lakshya Studios. तो आज हम देखेंगे कि कैसे हम photoshop में Bubble effect या फ्लोटिंग sphere effect हम बिल्कुल आसानी से क्रिएट कर सकते हैं और ये इफेक्ट बहुत ही मज़ेदार होने वाला, तो वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले हम यहाँ पे एक शेप लेंगे, इलिप्स टूल, और शिफ्ट प्रेस करके अगर हम इसको ड्रॉ करेंगे तो ये परफेक्ट सर्कल ड्रॉ होगा। इसका जो साइज़ है हम ये बाद में भी चेंज कर सकते हैं, तो पहले हमें फिक्स्ड साइज़ का सर्कल लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। उसके बाद हमें बैकग्राउंड का एक डुप्लीकेट लेयर लेना है, तो कंट्रोल जे या कमांड जे प्रेस करके हम लेंगे इसका डुप्लीकेट। इसके बाद हमें सीधा जाना है फिल्टर में और डिस्टॉर्ट फिल्टर में जाके स्पीयराइज फिल्टर को हमें अप्लाई करना है। इसका अमाउंट हमें रखना है हंड्रेड परसेंट और मोड रखना है नॉर्मल, तो ये ओके कर देंगे। अभी हम देख सकते हैं कि जो इफेक्ट है वो ओवल शेप में आ गया है, लेकिन हमें ये सर्कल चाहिए। तो हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे मूव टूल से इसको ऑल्ट और शिफ्ट प्रेस करके रखेंगे और इसका जो विड्थ है वो कम करेंगे कुछ इस तरह से, और ऑल्ट से वापस इसको मैं छोटा कर लेता हूँ। तो जितना आपको साइज चाहिए उतना रखिए। तो सपोज़ मुझे इतनी साइज चाहिए और सर्कल का साइज़ मैं हल्का सा बढ़ा देता हूँ, ये देखिए। लेकिन याद रखिएगा कि ये जो लेयर है, जो डुप्लीकेट लेयर हमने इस पे स्पीयराइज फिल्टर अप्लाई किया, उससे बड़ा ना हो सर्कल, नहीं तो यहाँ पे कट के निशान आ सकते हैं। तो इसके अंदर ही रखा है मैंने। तो इस एरिया को अभी सिलेक्ट करने के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ पे कंट्रोल प्रेस करके थंबनेल पे क्लिक करेंगे। देखिए कंट्रोल प्रेस करके, या अगर आप मैक यूज़ करें तो कमांड प्रेस करके थंबनेल पे क्लिक करने के बाद ये सिलेक्शन हो जाएगा। उसके बाद हम बैकग्राउंड कॉपी जो है डुप्लीकेट लेयर, वहाँ पे क्लिक करके इसको लेयर मास्क अप्लाई करेंगे और ये जो इलिप्स है उसको हाइड कर देंगे। तो देखिए ये बिल्कुल आसानी से हमने क्या किया, ये sphere effect यहाँ पे या Bubble effect आप इसको कह सकते हो, बिल्कुल आसानी से हमने क्रिएट किया और बहुत ही मज़ेदार लग रहा है ये। आप इसके साथ फन एक्टिविटीज़ कर सकते हो, अलग-अलग इमेजेस के साथ आप ये प्ले करके देख सकते हो। और एक हम डिज़ाइन करके देख लेते हैं और उसको शेडो भी अप्लाई करके देख सकते हैं, जैसे कि फ्लोट हो रहा है वो हवा के अंदर। तो यहाँ पे वापस सेम चीज़, तो पहले डुप्लीकेट ले लेता हूँ, उसके बाद में ऑर्डर कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, पहले आप चाहिए तो शेप भी क्रिएट कर सकते हो। देखिए वापस शिफ्ट प्रेस करके यहाँ पे मैंने किया और ये देखिए यहाँ पे इसको वापस फिल्टर में जाके डिस्टॉर्ट में जाके स्पीयराइज हंड्रेड परसेंट रखना है, मोड नॉर्मल ओके। ये देखिए वापस ऑल्ट शिफ्ट इसको कम किया, वापस ऑल्ट, क्योंकि अभी मुझे सिर्फ प्रोपोर्शनली करना है इसीलिए सिर्फ ऑल्ट। अगर आपको सिर्फ हाइट या विड्थ करनी है तो शिफ्ट का यूज़ हम करते हैं। ये देखिए इतना मुझे चाहिए और हल्का सा सर्कल बड़ा कर देता हूँ।
उसके बाद कंट्रोल प्रेस करके यहाँ पे क्लिक और जो डुप्लीकेट लेयर है वहाँ पे इसको अप्लाई कर देंगे लेयर मास्क को और इसको बंद कर देंगे। देखिए अगर सपोज़ मुझे थोड़ा सा बड़ा चाहिए तो ऑल्ट प्रेस करके वापस इसको बड़ा कर देता हूँ। ऑल्ट प्रेस करने की वैसे ज़रूरत नहीं है, मैं पोजीशन पे बड़ा होने के लिए ऑल्ट प्रेस कर रहा हूँ। ये देखिए ये फ्लोटिंग लग रहा है, तो और ज़्यादा फ्लोटिंग इफेक्ट अगर आपको चाहिए तो इसमें शेडो भी हम अप्लाई कर सकते हैं। तो शेडो के लिए हम सिंपली क्या करेंगे, न्यू लेयर क्रिएट करेंगे यहाँ से। देखिए न्यू लेयर, और यहाँ पे जो ब्रश टूल है वहाँ पे जाके एक सॉफ्ट ब्रश लेंगे, नॉर्मल सॉफ्ट ब्रश लेके यहाँ पे ये देखिए ऐसे ड्रॉ करेंगे। ब्लैक कलर ऑलरेडी यहाँ पे है तो ब्लैक, और इसको क्योंकि हमने नए लेयर पे किया है तो इसको आसानी से हम देखिए शिफ्ट प्रेस करके वापस इसको मैं छोटा कर देता हूँ, ये कुछ इस तरह से, ये देखिए। और क्योंकि हमने ये सेपरेट लेयर पे किया है तो इसकी ओपेसिटी भी हम कम कर सकते हैं। देखिए ओपेसिटी भी कम की, और चाहिए तो देखिए शिफ्ट प्रेस करके ये, तो ये शेडो ऐसे लग रहा है कि ये बबल या जो स्पीयर है उसका शेडो यहाँ पे नीचे ज़मीन पे दिख रहा है, ऐसे लग रहा है, ये रियलिस्टिक इफेक्ट लग रहा है। चाहिए तो आप इसका ओपेसिटी कम ज़्यादा आपके हिसाब से रख सकते हो। तो ये बिल्कुल आसानी से हमने क्या बनाया यहाँ पे, Bubble effect या sphere effect बनाया, जो कि थोड़ा सा ग्लॉसी हम कह सकते हैं, ग्लास टाइप लग रहा है स्पीयर। तो ये आप ज़रूर ट्राई करके देखिएगा, बहुत मज़ा आएगा आपको। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and see you when I see you.